नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। देश भर में अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर लगातार जोरों शोरों से तैयारियां चल रही हैं। एक तरफ जहां है जश्न का माहौल, तो वहीं दूसरी तरफ राम मंदिर के उद्घाटन से पहले लगातार कुछ लोग इस बात पर जो है वो सियासत करने की कोशिश और देश में माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। जी हां, राम मंदिर के उद्घाटन से पहले जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी कि JNU में फिर एक बार जो है वो बाबरी मस्जिद को लेकर विवादित चीजें सामने आई हैं। कभी भारत के टुकड़े होंगे तो कभी भारत से आजादी, तो कभी फ्री कश्मीर के लगातार स्लोगन जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की दीवारों पर लिखे मिले हैं। तो अब बाबरी मस्जिद को लेकर जो है वो भी विवाद खड़ा करने की कोशिश की गई है फिर एक बार JNU के द्वारा। दरअसल यहां पर आ, भाषा यानी कि भाषा अध्ययन केंद्र की दीवार पर विवादित स्लोगन जो है वो लिखा गया है। दरअसल स्लोगन में बाबरी मस्जिद को दोबारा बनाए जाने की बात लिखी गई है। इस मामले पर काफी ज्यादा विवाद अब देखने को मिल रहा है, क्योंकि स्लोगन के बगल में जो है वो NSUI का नाम भी लिखा हुआ है, जो कि Congress का स्टूडेंट विंग है। यानी कि एक तरफ राम मंदिर की, देखिए राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर जो है वो देश में जश्न का माहौल है कि 500 वर्ष के बाद जो है वो अयोध्या में जो है वो राम मंदिर बनकर तैयार हो चुका है, जिसका उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को होने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ इस कदर JNU में ही क्यों आखिरकार इस तरीके की चीजें होती हैं। आपके लिए बता दें कि अगर ये जो स्लोगन लिखा गया है जिस पर बाबरी मस्जिद को फिर एक बार बनाने की बात लिखी गई है, यहां पर लिखा गया है, लाल रंग से लिखा गया है ये JNU की भाषा अध्ययन केंद्र की दीवार पर कि रीबिल्ड बाबरी मस्जिद और 6 दिसंबर। देखिए वही स्लोगन के ठीक बगल में NSUI भी लिखा हुआ है और अब आरोप ये लग रहे हैं कि अब NSUI द्वारा ही इस तरीके से विवाद खड़े करने की कोशिश की गई है। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि जो NSUI के अध्यक्ष हैं उनकी बात भी सामने आई है और उनकी तरफ से कहा गया है कि NSUI संगठन का इस पूरे मामले से कोई लेना देना नहीं है। एक तरफ जो है वो NSUI के अध्यक्ष अपना पल्ला झाड़ रहे हैं। सुधांशु शेखर ने कहा है कि NSUI इस तरीके के कभी भी विवाद में नहीं पड़ती, ये सिर्फ संगठन को बदनाम करने की साजिश रची गई है। उन्होंने कहा कि हम मांग करते हैं कि विश्वविद्यालय प्रशासन इसकी जांच करके दोषी के खिलाफ जो है वो कड़ी से कड़ी कार्रवाई करे। इसी के साथ जो है वो NSUI के प्रेसिडेंट यानी कि जो अध्यक्ष है सुधांशु शेखर ने यह भी कहा है कि इस दीवार पर ब्लैक रंग से काफी पहले NSUI के द्वारा पेंटिंग कराई गई थी और अक्सर इस तरीके की पेंटिंग जो है वो NSUI के द्वारा कराई जाती रही है, पर यह विवाद खड़ा करने की कोशिश जो है वो हमारे द्वारा नहीं की गई है।
दरअसल आपके लिए बता दें कि आज अगर राम मंदिर कहें या फिर हम कहें कि बाबरी मस्जिद को जो रिबिल्ड करने की बात जो JNU में लिखी गई है, ये पहली बार नहीं है, क्योंकि JNU एक ऐसा अब कह सकते हैं हम कि विश्वविद्यालय शुरुआत से ही रहा है, जो कि एक सरकारी संस्था तो है, जहां पर कम से कम फीस में जो है वो बच्चे पढ़ते हैं, हॉस्टल भी है, पर यहीं पर जो है वो हमेशा विवादित बयान जो है वो नजर आते हैं कि कभी स्वामी विवेकानंद की मूर्ति को तोड़ देना या फिर जो है वो यहाँ पर फ्री कश्मीर के नारे लगाए जाना या फिर दीवारों पर भी इसी तरीके के स्लोगन जो हैं वो कई बार कश्मीर को लेकर लिखे हुए नजर आए हैं। जो यहाँ विश्वविद्यालय के अंदर की दीवारों पर भी कई बार जो है वो इस तरीके की चीजें लिखी मिली है कि कभी फ्री कश्मीर, तेरी कब्र खुदेगी, तुम्हारी कब्र खोदी जाएगी या फिर भगवा जलेगा, मैसेज लिखे गए थे। फिलहाल इस पूरे मामलों में जो है वो आगे की जांच भी कराई जा रही है। और आपके लिए बता दें कि ये सिलसिला जो है वो JNU का काफी ज्यादा पुराना है और यही वो विश्वविद्यालय है जिस पर अफजल गुरु जैसे आतंकवादी की फांसी पर भी जो है वो मातम मनाया गया था 2016 में। जी हाँ, जिसको लेकर पहले भी कई बार जो है वो विवाद खड़ा हो चुका है। और अगर हम बात करें अब NSUI को लेकर, जो कि Congress का स्टूडेंट विंग है, क्योंकि देखिए NSUI के ऊपर इस तरीके के आरोप इसीलिए इस बार भी लग रहे हैं कि एक तरफ जो है जिस तरीके से बाबरी मस्जिद को रिबिल्ड करने की बात लिखी गई है, और अगर ये लोग राजनीति करना चाहते हैं या फिर कुछ लोग जो है वो माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी राम मंदिर को लेकर, पर वो लोग ये भूल चुके हैं कि राम मंदिर को लेकर जिन लोगों ने ये कहा था कि अगर राम मंदिर का फैसला आता है तो देश में माहौल जो है वो काफी ज्यादा खराब हो जाएगा, पर आपने भी देखा कि किस तरीके से 2019 में जब राम मंदिर का फैसला आया 9 नवंबर को, तो उस समय पर भी जो है वो हालात किस तरीके से सामान्य थे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के प्रशासन के द्वारा लगा दी गई थी धारा 144, ना ही तो कहीं पर दंगा हुआ ना ही तो फसाद। और आज अयोध्या की भी जो मुस्लिम हैं उनकी भी कई बाइट जो हैं वो सोशल मीडिया के माध्यम से सामने आ रही हैं। हमारी जो टीम है वो भी अयोध्या पहुंची हुई है और जब कई मुस्लिमों से उन्होंने भी बात की तो जो मुस्लिम थे उनके चेहरे पर भी उतनी ही खुशी है जितना कि हिंदू समाज जो है वो उस पूरे मसले को लेकर खुश है कि अब कई वर्षों के इंतजार के बाद अयोध्या में अब जाकर जो है वो रामलला का मंदिर यानी कि राम मंदिर बनाया जा रहा है, जो कि 2019 से शुरू होकर और अब 2024 में इसका पूरा काम जो है वो खत्म होने पर आ चुका है लगभग, और अब जो है वो उद्घाटन भी होने जा रहा है 22 जनवरी 2024 को। पर इसके बावजूद भी जो है वो कुछ लोग जो माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर जो है देखिए वो एक तरफ कह रही है NSUI के इस पूरे मामले पर जो है वो आगे की जांच जो है वो होनी चाहिए। और आपके लिए बता दें कि सिर्फ JNU ही नहीं कि अगर हम कहें कि इस पूरे मामले को लेकर जो है वो सिर्फ एक विश्वविद्यालय में जो है वो विवाद देखा जा रहा है या फिर कुछ लोग जो है वो इस तरीके की बातें लिखकर जो है वो माहौल खराब करना चाहते हैं। तो आज ये पूरा मसला यानी कि पूरे इस मामले को लेकर, राम मंदिर को लेकर जो है वो आज राजनीति भी गर्माती हुई नजर आ रही है। जी हाँ, क्योंकि श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के द्वारा जो है वो तमाम बड़े नेताओं को जो है वो निमंत्रण भेजा गया है। और इसी पूरे मामले पर देखिए कुछ लोगों को जो है वो निमंत्रण भेजा गया है और कुछ लोगों को जो है वो ट्रस्ट के द्वारा शायद अभी तक निमंत्रण जो है वो नहीं भेजा गया है, जिसमें समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव भी हैं, इसी के साथ sharad pawar भी हैं और तमाम बड़े नेता जो हैं वो Congress से भी हैं, जिनकी बौखलाहट जो है वो भी सामने आ रही है। वो जो है उस पर बयान भी दे रहे हैं कि ये सिर्फ BJP का ही प्रोग्राम है, इसीलिए जो है वो नेताओं को नहीं बुलाया जा रहा है। इसीलिए आपके लिए बता दें कि इस पूरे मामले पर Congress के कई नेताओं की जो है वो भड़के भी हैं, उनका बयान भी सामने आया है। और Congress के सांसद या और दिग्गज नेता भी हैं शशि थरूर का भी इस पूरे मामले पर बयान सामने आया। उन्होंने कहा था कि मुझे जानना है कि क्या मैं 22 जनवरी को अयोध्या जा रहा हूं। मैंने उन्हें बताया कि मुझे अभी तक निमंत्रण जो है वो नहीं मिला है, लेकिन धर्म को मैंने एक व्यक्तिगत गुण के रूप में नहीं देखा, ना ही तो राजनीतिक उपयोग के लिए। और तो वहीं दूसरी तरफ देखिए एनसीपी चीफ यानी कि sharad pawar जो है, है उनको भी जो है वो निमंत्रण जो है वो अभी तक नहीं गया है। तो उस पर भी उन्होंने कहा कि मुझे राम मंदिर बनने की खुशी है और इस संबंध में बतौर विपक्ष हमारा इतना ही कहना है कि सत्ताधारियों के पास कोई और मुद्दा बचा नहीं है, इसीलिए वो अब राम मंदिर का मुद्दा आगे बढ़ा रहे हैं। यानी कि वो पार्टियां जो अभी तक राम मंदिर के बनने पर जिस समय पर फैसला भी आया था या फिर जो सुनवाई चल रही थी, पुरातात्विक विभाग जिस समय पर जांच कर रहा था, खुदाई चल रही थी, जिस समय पर लोग विवादित बयान दे रहे थे या चुप्पी साध कर बैठे थे, आज राम मंदिर के निर्माण के बाद वो ये कह रहे हैं कि अगर हमें निमंत्रण नहीं भेजा गया तो इस पर राजनीति की जा रही है। पर बहरहाल आपके लिए बता दें कि जितने भी नेताओं को या फिर देश के प्रधानमंत्री या Congress की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी या फिर हम कहें मल्लिकार्जुन खड़गे या तमाम ममता बनर्जी या जितने भी नेता जैसे कि नीतीश कुमार, अगर इन लोगों के लिए भी निमंत्रण भेजा गया है तो वो किसी BJP या केंद्र सरकार के द्वारा नहीं भेजा गया है, बल्कि राम मंदिर का जो ट्रस्ट है जो कि लोगों को निमंत्रण भेज रहा है, ये उसके हक का अधिकार है और ट्रस्ट की तरफ से ही जो है वो न्योते भेजे जा रहे हैं, जिसको लेकर आज विपक्ष जो है वो लगातार Modi सरकार पर हमलावर नजर आ रहा है। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।